होलिका दहन की रात हुई युवक की हत्या मामले का खुलासा पुलिस ने किया है। आरोपी ने अपना अवैध संबंध सार्वजनिक होने के भय से उसे मौत के घाट उतार दिया था। सूर्यनारायण थाना क्षेत्र के ग्राम मुड़पार निवासी हरिहर प्रसाद साहू का शव उसी के शौचालय में मिला था। जांच के दौरान पुलिस को पता चला कि गांव के ही राजकुमार कर्ष उर्फ टेटका का इस घटना में हाथ हो सकता है। घटना के बाद से वह फरार था। पुलिस ने 9 मार्च को उसे धर दबोचा। पूछताछ में उसने बताया कि उसका गांव के ही एक महिला से प्रेम संबंध है। होलिका दहन से दो दिन पहले वह महिला राजकुमार के निर्माणाधीन मकान में मिलने आई थी। दोनों को हरिहर ने देख लिया था। यह बात सार्वजनिक न हो जाए, इस भय से उसने उसके घर में घुसकर हत्या कर दी। इसके बाद उसके शव को घसीटते हुए उसके शौचालय के पास छोड़कर भाग निकला। पुलिस ने उसे धारा 302 के तहत आरोपी को गिरफ्तार किया है।